नमस्कार दोस्तों, ये लोगों के मन में आम रहता है कि बैंक्स के अंदर पड़ा हुआ हमारा पैसा कितना सेफ है। जो लोग रिस्क नहीं लेना चाहते, शेयर मार्केट में या म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते और एक सेफ ऑप्शन चाहते हैं, वो पोस्ट ऑफिस में इन्वेस्ट करते हैं, जो कि 101% सेफ है। लेकिन फिर भी हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट या बहुत सारी अच्छी स्कीम्स बैंक्स के पास भी हैं, तो बैंक में पड़ा आपका पैसा कितना सेफ है? तो आम इस सवाल का जवाब आता है कि एक पर्सन का 5 लाख रुपए तक का रुपया सेफ है अगर बैंक डूब जाता है। लेकिन ऐसा नहीं है। अगर बैंक डूब जाता है तो आपका 5 लाख रुपए से ज्यादा रुपया उसके अंदर सेफ है। अब आप सोचेंगे कि ये आज उल्टी बात क्यों कर रहे हैं हम? उल्टी नहीं है दोस्तों, बात बिल्कुल सिंपल और सीधी है। 5 लाख रुपए तक का पैसा पर पर्सन आपका सेफ है जब तक वो सेम कैपेसिटी और सेम राइट्स के अंदर इन्वेस्ट है। अब सेम कैपेसिटी और सेम राइट्स का क्या मतलब है, ये आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे। दोस्तों फर्ज कर लीजिए ए बी सी तीन पर्सन हैं अलग अलग। पर्सन ए ने एक fd करवाई है अपने नाम पर, जो कि 10 लाख रुपए की fd है, तो उसको 5 लाख रुपए तक का इंश्योरेंस मिलेगा बैंक डूबने की कंडीशन में। लेकिन दूसरी fd पर्सन ए ने करवाई है ए बी के नाम से ज्वाइंट fd, तो पर्सन ए का फर्स्ट नेम है, पर्सन बी का सेकंड नेम है, ये ज्वाइंट fd हो गई जिसमें फर्स्ट नेम ए का है, तो ये भी 5 लाख रुपए तक की इसमें आपको अलग से इंश्योरेंस मिलेगी। तीसरी fd वो करवाता है ए बी सी, तीन अलग अलग ज्वाइंट नाम से, जिसमें तीसरा पर्सन और ऐड हो गया, तो ये भी आपका एक अलग से 5 लाख रुपए का इंश्योरेंस उसके ऊपर मिलता है। एक ही बैंक के अंदर आपका करंट अकाउंट भी है, सेविंग अकाउंट भी है, रेकरिंग डिपॉजिट भी है और कोई fd भी है, तो वो सभी कवर करके एक पर्सन का मैक्सिमम इंश्योरेंस 5 लाख रुपए तक का है। वो बैंक की ब्रांचेस कोई भी हो इसके अंदर, चाहे वो आपकी लोकल ब्रांच है, चाहे आपने उसी बैंक की किसी दूसरे शहर की ब्रांच में अकाउंट ओपन किया हुआ है, सबको एक ही माना जाएगा। लेकिन वही इंसान जब किसी के साथ ज्वाइंट अकाउंट के रूप में एक नया अकाउंट ओपन कर लेता है तो वो सेकंड कैपेसिटी मानी जाती है, वो सेम कैपेसिटी नहीं है। सेम कैपेसिटी का मतलब कि एक पर्सन ने ए, पर्सन ए है जो उसने ए के नाम से ही सारे अकाउंट्स ओपन किए हुए हैं। अदर कैपेसिटी का मतलब हो गया सेम कैपेसिटी से बाहर है, जो कि एक पर्सन ए ने पहला अकाउंट ए से खोला था, दूसरा अकाउंट कोई fd अकाउंट है या रेकरिंग डिपॉजिट है ए बी के नाम से, थर्ड कैपेसिटी हो गया ए बी सी के नाम से, तो वो अलग-अलग माने जाते हैं, डिफरेंट कैपेसिटीज, उसके अंदर आपको अलग-अलग 5-5 लाख रुपए का इंश्योरेंस मिलता जाएगा। ये हमने आपको इस समय आपकी स्क्रीन पर जो आ रहा है स्क्रीनशॉट, इसके ज़रिए अच्छे से समझाने की कोशिश की है। यहाँ आप इसको पॉज करें और अच्छे से समझें कि किस तरह से यहाँ आपको समझाया गया है कि पर्सन ए का, पर्सन बी का क्या क्या अधिकार है, कहाँ आपको पाँच लाख रुपए तक का इंश्योरेंस मिलेगा, कहाँ आप पाँच लाख रुपए तक का इंश्योरेंस नहीं पाएंगे। इस पाँच लाख रुपए तक की इंश्योरेंस के अंदर वो ब्रांचेस भी कवर होती हैं इंडियन बैंक्स की जो भारत से बाहर खुली हुई हैं। बैंक चाहे पब्लिक सेक्टर का हो, चाहे प्राइवेट बैंक हो, इंडिया में ब्रांच हो या इंडिया से बाहर हो, आपका अगर अकाउंट है तो आप पाँच लाख रुपए तक सिक्योर हैं। कौन से इंडिया के बैंक सबसे ज़्यादा सिक्योर हैं, इसकी लिस्ट भी RBI ने आज ही जारी की है, जो dsib list RBI जारी करता है। इसके वीडियो का डिटेल्ड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें पूरी लिस्ट दी गई है और बताया गया है कि कौन-कौन से इंडिया के बैंक सेफ हैं, कौन से सबसे इंपॉर्टेंट बैंक हैं। और ये हम नहीं कह रहे हैं, ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने लिस्ट आज ही जारी की है। दोस्तों, अगर कोई बैंक डूब जाता है तो आपको पर कैपेसिटी एंड राइट्स पाँच लाख रुपए तक का इंश्योरेंस मिलता है, ये हमने अब तक जाना। बैंक के डूब जाने की कंडीशन में वो आपको पैसा कहां से मिलेगा? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिलकर उस डूबे हुए बैंक को किसी दूसरे बैंक के अंदर मर्ज कर देते हैं और आपको वो पाँच लाख रुपए तक का इंश्योरेंस मिलने का मैक्सिमम समय होता है रुपए। कुछ लोगों को बहुत गलती है कि पाँच लाख रुपए तक का इंश्योरेंस पक्का है कि चाहे उनका पैसा बैंक में हो या ना हो, बैंक डूब गया तो उन्हें पाँच लाख रुपया मिलेगा ही। ऐसा नहीं है दोस्तों, पाँच लाख रुपया आपको तभी मिलेगा जब आपका वाकई उस बैंक के अंदर पड़ा हो। और ये पाँच लाख रुपया आपके प्रिंसिपल अमाउंट यानी कि मूल राशि जो आपने डिपॉजिट करवाई और उसके ऊपर जो ब्याज बनता होगा उसको लेकर क्लब किया जाएगा। मान लीजिए आपने चार लाख नब्बे हज़ार रुपये की fd करवाई थी और उसके ऊपर आपका नौ हज़ार रुपये ब्याज हो चुका है, तो चार लाख निन्यानवे हज़ार हो गया, तो पाँच लाख रुपए तक के आपके पास इंश्योरेंस है, पाँच लाख रुपया पूरा मिलेगा। मतलब ब्याज की रकम भी अगर पाँच लाख के अंदर दायरे में आती है और वो एक्रूड इंटरेस्ट है तो वो आपको ज़रूर मिलेगा। दोस्तों, अगर पर्सन ए प्रोप्राइटर है तो उसका सिंगल नेम का अकाउंट सिंगल कैपेसिटी माना जाएगा, यानी पर्सन ए का सेविंग्स अकाउंट जो उसके इंडिविजुअल नेम पर है और उसकी फर्म का करंट अकाउंट, ये सिंगल कैपेसिटी ही माना जाएगा। लेकिन अगर उसी पर्सन ए ने अपनी वाइफ के साथ, अपने ब्रदर के साथ, अपने बेटे के साथ, बेटी के साथ, किसी के साथ भी ज्वाइंट अकाउंट ओपन कर लिया सेविंग्स अकाउंट का, तो वो अदर कैपेसिटी है। किसी और के साथ उसने एक fd अकाउंट ओपन कर लिया, किसी और थर्ड पर्सन अपने किसी फ्रेंड के साथ एक उसने fd और ओपन कर ली, तो वो सब अलग-अलग कैपेसिटीज के अकाउंट माने जाएंगे। सब में अलग-अलग पाँच-पाँच लाख रुपए तक का इंश्योरेंस आपको मिलेगा। दोस्तों, उम्मीद है ये वीडियो से आपको जो जानकारी मिली अब से पहले आपको नहीं पता होगा। अगर नहीं पता थी तो वीडियो को लाइक जरूर करेगा, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा और देखते रहे different moods. Thank you.